व्यक्राइब को आपको बाहिक है और आपकी गारी स्टार्ट नहीं हो रिखाना और तो आईए देख्ते हैं इस तरह से आप इसे चेक करना है कि दरसल क्या होता है अग्र आप चाभी ओन करते हैं तो आपको महसूस हो हैं तो उसे कैसे चेक्ट किया आपको यह धीकर सकते हैं जो कि आपको फॉलो करने है आपको पहले तो आपकी चावी चालू करकर आपको चेक करना है कि आपका मोटर चल रहा है कि नहीं कान लगा कर आपको देख लेना है अगर यह वर्किंग कर रहा है फिर भी आपको काम करना है देखिए अगर आपको यह कंफर्म करना है कि आपका मोटर चल रहा है और पंप अ नीचे लगी हुए इसमें पेट्रोल आता है तो उसे निकाल देना है और आपको करना क्या है दो वायर लेना है और इसके शॉक्ट तो आपको अलग कर देना है तो अब देख सकते हैं हमने चालू करके देखा तो इसमें फ्यूल नहीं आ रहा है तो इसका connection हमने लगा कर देखिए चालू किया बडिस्क में देखिए आ नहीं रहा था जो फ्यूल आ नहीं रहा है हमने बंच चालू बेरकर चेक किया फिर भी इसमें फ्यूल नहीं आ रहा है तो अभी हम इसके coupler को निका लेंगे और इसके wire में भी आपको चेक कर लेना है कि कि current का flow हो रहा है कि नहीं तो आपको इसे निकाल लेना है और अगर आपको डारेक्टली मोटर चेक करना है तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं देखिए red वाले wire में आपका आएगा current आएगा आराज हाम तो आपको इस चेक करना है दिखिए डारेक्ट हमела बैटरे से डारेक बोल्ड देंगे ब्लाइक को और देंग देना है और रेड वायर वायर को आपको पॉसिरिटिव में डालना है तो यह दो दो वायर को आपको लगाना है बैसिकली और तीसरे वायर के तरफ मत दीकिए वो गेज वागे रगाए है आपको इतना तो यह देखिए दो वायर हमने लगा दिया है और सब्सक्राइब हम डारिक लगा कर चेक करते हैं आपको यह चीज का ध्यान रखना है जबी आप करें तो इसको सेफली केजिए क्योंकि अगर पॉजिटिव और निकेटिव अगर आपसे मिलेंगे तो इस पार्क होगा आपका कॉल जल सकता है तो थ्वड़ा ध्यान रख्या से काम करना पढ़ता है दूर दुर रखकर तो अभी हमारी मोटर नहीं चल रहे है तो आपको यह कनफर्म होजागा कि अंदर की मोटर का प्रावलम है तो आपको नेक्स वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि कैसे से रिमूव किया जाता है और कैसे हम मोटर को तो इसके आगे का वीडियो आप नेक्स वीडियो में आप देखिए हैं हम उसमें आपको बताएंगे कि आगे क्या प्रसेस होता है कैसे चिक करना होता है तो हम दिखा आपको आगे वाला प्रोसेस थैंक्स वाचिंग मिलते हैं नेक्स कोड़ी में तब तक किलो अलाह विस्टेक केर गूद बाई